मोधी सरकार ने केंदरी करमचारियों के लिए Unified Pension Scheme का बड़ा ऐलान कर दिया है मोधी क्याबिनेट ने UPS याने की Unified Pension Scheme को मंजूरी देदी है एक अप्राल 2025 से Unified Pension Scheme लागू होगी रिटार्ड करमचारियों को भी UPS का फायदा मिलेगा 25 साल तक काम करने वालों को पूरी पेंशन दी जाएगी खास बात ये है कि जो लोग 2004 से मार्च 2025 तक रिटार हुए है उन्हें भी इस पेंशन स्कीम का लाब मिलेगा साथ ही उन्हें ब्याज के साथ एरियर भी मिलेगा केंदर सरकार ने करमचारियों के लिए UPS का अलान कर दिया है आज यूनिफाइड पेंशन स्कीम अप्रूव हुई है ये स्कीम केंदर सरकार के करीब 23 लाख करमचारी करीब 23 लाख employees है उनको इसका benefit मिलेगा option रहेगा कोई अगर NPS में रहना चाहे तो NPS में रह सकता है UPS में opt करना चाहे which is naturally a very attractive scheme तो उसमें opt कर सकता है प्लस राज्य सरकारे अगर इसी framework को इसी architecture को use करना चाहे तो राज्य सरकारे भी इस architecture को use कर सकती है अगर राज्य सरकार के करमचारी भी इसमें शामिल होते हैं तो करीब 90 लाख क्या असपास total करमचारी इसका benefit मिलेगा केंदर सरकार ने करमचारियों के लिए UPS का एलान कर दिया है अब आपको बताते हैं कि NPS से कैसे अलग है Unified Pension Scheme Old Pension Scheme की तुलना करना कितना सही है इसके साथ और असान भाषा में समझे कि Unified Pension Scheme क्या है पहले OPS फिर NPS और अब ये UPS यानि Unified Pension Scheme अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये Unified Pension Scheme जिसको सरकार ने मंजूरी दी है वो NPS से कैसे अलग है और क्या सरकार Old Pension Scheme के तरफ जा रही है तो इसकी सफाई में आपको दे दूँ कि सरकार ने जिस Unified Pension Scheme को मंजूरी दी है उसकी सबसे बड़ी खासियत ये है कि इसके तहट 50% आपकी Basic Salary का Pension मिलेगा इस बात की गारंटी सरकार आपको दे रही है अब ये 50% जो है इसका Calculation कैसे होगा तो आपने Retire होने से पहले 12 महिने की जो आपकी Basic Salary रही है उसका Monthly Average Basic Salary निकाला जाएगा यानि ओसत निकाला जाएगा और फिर जो ओसत बैठेगा उसका 50% कम से कम आपको Pension मिले इस बात की गारंटी Unified Pension Skim के तहत कर दी गई है लेकिन इसमें एक शर्त है कम से कम आपकी नौकरी की अवधी 25 साल होनी चाहिए अब आप पूछें कि 25 साल से कम है तो क्या होगा तो अगर 25 साल से कम है उसी अनुपात में आपका Pension कम हो जाएगा लेकिन सरकार ने इस बात का खास ख्याल रखा है कि 10 साल तक किसी ने नौकरी कर ली है तो कम से कम 10,000 रुपे मन्थली Pension मिलता रहा है यह सुनिशित कर दिया गया है Unified Pension Skim के तहट इसमें एक खास बाती है अगर आप यह सोच रहे हैं कि सरकार क्या Old Pension Skim को अपना रहे है तो ऐसा नहीं है Old Pension Skim से इस Unified Pension Skim के तुलना ना करें क्योंकि Old Pension Skim के तहत पूरा कंट्रिबुचन सरकार दे रही थी NPS के तहट सरकार और Emply दोनों कंट्रिबूशन दे रहा था अब यह Unified Pension Skim के तहत क्या है सरकार ने अपना कंट्रिबुशन बढ़ा दिया है लेकिन Employ का कंट्रिबूशन नहीं बढ़ा है employee का contribution जो 10% होता था हम आप जो contribute 10% सरकारी नौकरी वाले कर रहे थे वो 10% ही contribute करेंगे लेकिन सरकार जो है अब साड़े 18% का contribution देगी तो यह unified pension scheme की खासियत है और दूसरी बाती है कि unified pension scheme जो साड़े 18% का contribution सरकार दे रही है इसकी समिक्षा हर 3 साल पर की जाएगी और समिक्षा करके यह देखा जाएगा कि क्या यह 18% जो है इसको बढ़ाने की ज़रत है क्या धटाने पर तो सकार विचार नहीं करेगी लेकिन इस समिक्षा के दौरान किसी भी सूरत में employee का contribution यानि कमचारी के contribution बढ़ाने में विचार नहीं किया जाएगा या फिर कहें उसमें कोई छेड़ चार नहीं किया जाएगा अब यह जो unified pension scheme यानि UPS है यह अगले कारोबारी साल से लागू हो रही है यानि 1 April 2025 से अब आप पुछेंगे कि जिन लोगों ने NPS को चुन लिया है नौकरी कर रहा है उनका क्या उन certified pension scheme यानि UPS को आप यहां पर अपना सकते हैं अब UPS को अपनाने कि कोई समय सिमा नहीं है सरकार का मानना है कि 90% से ज्यादा लोगों को के लिए UPS फायदे मन्द है तो आप भी अपना तुलना कर लिजे और चाहें तो जब चाहें आप UPS में आ सकते है अब एक सवाल यह और यह कहा है कि 2004 के बाद NPS के तहत जो लोग रिटायर किये हैं वो अगर चाहते हैं तो Unified Pension Skim के तहत आ सकते हैं ऐसी सुरत में उनको एरियर का भुकतान किया जाएगा जो एरियर बनेगा उस पर सरकार ब्याज भी देगी जो PPF यानि Public Provident Fund का जो ब्याज है वो ब्याज य जाएगा तो यह सारी बात है Unified Pension Skim के तहएगा इसमें एक और बात है Family Pension अगर किसी Pension धारक की मृत्ति हो जाती है उस पर डिपेंडेंट रहते हैं तो परिवार को Family Pension दी जाएगी Family Pension अंतिम Pension जो Pension धारक ने लिया होगा उसका 60% के ब्रावर का दिया जाएगा एक और जो लोग Super Annuate हो जाते हैं तो Super Annuate हो जाते है या फिर वैसी सूरत में सरकार क्या कर रही है कि आपको जो है सो ग्रेच्चुटी पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा लंसम आपको एमॉंट दिया जाएगा वे लंसम एमॉंट जो है सो वह आपके salary का एक महीने की salary का दसमा हिस्सा होगा और इसमें भी आपको किसी भी तरह का pension पे, assure return पे कोई असर नहीं पड़ेगा अगर आप virus ले रहे हैं तो यहां ही बतातों virus ले रहे हैं तो अगर 60 साल की उम्र से पहले virus ले लिए तो pension आपको 60 साल की उम्र में ही चालू होगा लेकिं बांकी की सुधा हैं आपको यहां पे मिलती रहेंगी और एक और बात इसमें inflation indexation भी शामिल किया गया है महंगाई जिस तरीके से बढ़ेगी जैसे DA मिलता है मोज़दा कर्मचारियों को लिए वैसे वहां पे आपको डेलेंस relief यानि DR की सुधा यहां पे की गई है इस पूरी वेवस्था के तहट जो है सो सरकार का मानना है कि एरियर के तोर पर करीब 800 करोड रुपे जाएगा और पहले साल में करीब 6250 करोड रुपे जाएगा लागोगोन के पहले साल में और हर साल यह रकम बदलती रहेगी लेकिन बिल्कुल अभी unified pension scheme अगर आपने NPS चून लिया है तब भी आप ले सकते हैं NPS के तहट retire के हैं तब भी आपे ले सकते हैं और 1 April 2025 से unified pension scheme सरकार लागो करने जा रही है लेकिन इसको कते भी old pension scheme से तुलना करने के कोशिश ना करें क्योंकि दोनों शर्ते हैं अलग-अलग है NPS से जरूर आप इसके तुलना कर सकते हैं तो NPS के मुकाबले मुझे लगता है कि जाहेत और पे unified pension scheme कई मायनों में काफी ज़्यादा बहतर है